हेलो दोस्तों, तो चलिए हम लोग बात कर रहे थे कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चंस और उनके आंसर्स। तो ये सभी क्वेश्चंस आपके I A S, P C S prelims के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण रहेंगे। इस तरह के हम लोग इकसठ टेस्ट अभी तक देख चुके हैं, ये आपका बासठवां टेस्ट है। तो चलिए हम लोग बासठवें टेस्ट का पहला क्वेश्चन देखते हैं। क्या है हमारा पहला क्वेश्चन? पहला क्वेश्चन है अपना, अमर नायक प्रणाली के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है। अमर नायक प्रणाली के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है। इस प्रणाली की उत्पत्ति विजयनगर साम्राज्य से हुई थी में हुई थी, सही है। अमर नायक नागरिक प्रशासन का हिस्सा थे, ये आपका गलत होगा। वे किसान, शिल्पकारों और व्यापारियों से कर और अन्य बकाया वसूल करते थे, ये भी आपका सही होगा। एक और तीन सही होगा, दूसरा कथन आपका गलत होगा। क्या होगा? दूसरा कथन गलत होगा। याद रखिए दूसरा कथन गलत क्यों होगा? क्योंकि अमर नायक सैन्य कमांडर थे जिन्हें राय द्वारा शासित क्षेत्र दिए जाते थे। विजयनगर के शासक स्वयं को राय कहा करते थे। विजयनगर के जो शासक थे वो स्वयं को अपने आप को क्या कहते थे? राय। और अमर नायक सैन्य कमांडर भी थे जिन्हें राय द्वारा शासित क्षेत्र दिए जाते थे। ठीक है, तो याद रखिए ये ये पॉइंट आप लोग हर समय पढ़ लिया करिएगा। क्या लिखा है, जैसे उपयुक्त कथनों में से कौन सा सही है, क्योंकि आते हुए क्वेश्चंस कई बार हमसे गलत हो जाते हैं। अब यहाँ आपका पूछे कि सही नहीं है तो केवल दूसरा कथन सही नहीं है, और यहाँ पूछा है सही है तो एक और तीन आपका सही है, यानी कि ए ऑप्शन सही है। चलिए अब हम बात करते हैं दूसरा क्वेश्चन क्या है, निम्नलिखित युग्मों पर हमें विचार करना है। एक कर प्रणाली हो गई, ये अपना इसके उद्देश्य हो गए। जजिया गैर मुस्लिमों का संरक्षण सही है। जकात धार्मिक कार्य हेतु उससे रेत कर, ये भी आपका सही है। तो क्वेश्चन नंबर दूसरे में आपके तीनों कथन सही हैं। क्या है? तीनों सही सम्मिलित हैं। जैसा कि आपको पता होगा, मध्यकालीन भारत के तुर्की सुल्तानों द्वारा लगाए गए कुछ महत्वपूर्ण कर इस प्रकार थे। जकात एक इस्लामिक वित्त से संबंधित शब्द है जिसके अनुसार किसी व्यक्ति को प्रतिवर्ष अपनी आय का एक निश्चित भाग धर्मार्थ कार्यों के लिए दान करना पड़ता था। जकात देना मुसलमानों के लिए अनिवार्य है और इसे पूजा का एक रूप माना जाता है। जो आपका जजिया है यह कर गैर मुस्लिमों गैर मुस्लिमों पर उनके जीवन और संपत्ति की सुरक्षा तथा सैनिक कार्रवाइयों में छूट के बदले लगाया जाता था। महिलाओं, बच्चों, गरीबों और ब्राह्मणों को इससे छूट दी गई थी, ठीक है, जजिया कर से। फिर था आपका शराब। यह सिंचाई पर सिंचाई कर था जो उपज का एक बटे दसवां भाग होता था। यह फिरोज तुगलक द्वारा लगाया गया था। खराज, यह हिंदुओं के स्वामित्व वाली भूमि पर लगाया जाने वाला कर था जो उपज के दसवें से आधे हिस्से तक होता था। उस्र, यह मुसलमानों की भूमि पर वसूला जाने वाला रेत कर था। यह आमतौर पर कुछ उपज के दसवें हिस्से के बराबर होता था, ठीक है। तो इसमें आपके तीनों सही थे। बात करते हैं हम लोग तीसरा क्वेश्चन, निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है। निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है। दिल्ली की सल्तनत में गुलामों की बिक्री और खरीद का प्रचलन था, बिल्कुल सही है। एकता सैन्य कमांडरों को दी गई भूमि थी, ये भी आपका सही है। दोनों कथन आपके सही हैं इसमें, ठीक है। तो इसमें क्या होगा आपका सी ऑप्शन, क्योंकि क्या पूछा है, सही कथन पूछा था। चलिए अब हम लोग चलते हैं क्वेश्चन नंबर चार की तरफ। पंपा, पौन्ना, रन्ना निम्नलिखित में से किस द्रविड़ साहित्य से संबंधित हैं? तो ये आपके कन्नड़ साहित्य से। दसवीं शताब्दी का कन्नड़ साहित्य जैन साहित्य के त्रिरत्न पंपा, पौन्ना और रन्ना तथा कन्नड़ भाषा की व्याकरण नागवर्मा प्रथम से प्रभावित था, ठीक है। बात करते हैं पांचवा क्वेश्चन, निम्नलिखित कथनों पर हमें विचार करना है। क्या करना है? विचार करना है। अलवार तमिल भाषी क्षेत्र के शैव संत कवि थे, बिल्कुल गलत है। अंडाल तमिल क्षेत्र के अलवार संतों में से एक थे, ये आपका सही है। क्वेश्चन नंबर पांच में एक कथन आपका गलत है, इसमें सही क्या होगा? दक्षिण भारत दक्षिण भारत में वैष्णव आंदोलन बहुत मजबूत था और तेरहवीं शताब्दी के अंत तक प्रभावी रहा। अलवार कहे जाने वाले ये संत विष्णु के भक्त थे। दक्षिण भारत में नयनार नामक संत कवियों का एक और शक्तिशाली समूह था जो भगवान शिव के भक्त थे, इसलिए उन्हें शैव कहा गया। और अंडाल दसवीं शताब्दी की एक प्रतिष्ठित तमिल कवयित्री थी जिन्हें भारत के दक्षिणी हिस्सों में एक संत के रूप में याद किया जाता है।
वे बारह अलवार संतों में प्रमुख और एकमात्र महिला अलवार संत थी। इसमें पूछा गया था सही कथन, तो केवल दूसरा कथन सही है आपका। बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स, छठवां। श्री वेदांत देशिक के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर आपको विचार करना है। वे कृष्ण देवराय के समकालीन थे, गलत। वे दक्षिण भारत में शैव परंपरा के प्रचारक थे, गलत है। उनका दर्शन समावेशी था जिसमें सभी जाति के लोग शामिल हो सकते थे, सही है। जो श्री वेदांत देशिक का जन्म सन बारह सौ अड़सठ ईस्वी में हुआ था और उनकी जो मृत्यु हुई है वो तेरह सौ उनहत्तर में हुई है। वे विजयनगर साम्राज्य के वे विजयनगर साम्राज्य के कृष्णदेव राय के समकालीन नहीं थे, क्योंकि कृष्णदेव राय का शासनकाल पंद्रह सौ नौ से पंद्रह सौ उनतीस के बीच रहा है। वे श्री वैष्णव परंपरा के सबसे प्रभावशाली संतों में से एक थे, ना कि शैव परंपरा के। ठीक है, श्री वैष्णव परंपरा के सबसे शक्तिशाली संतों में से एक थे। इसमें पूछा था सही कथन, तो एक दो आपका गलत है, केवल तीसरा कथन सही है। बात करते हैं सातवें क्वेश्चन की। निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प मुताजिल शब्द का सबसे अच्छा वर्णन करता है? तर्कवादी इस्लामी दर्शन, ए ऑप्शन सही है। इस्लामिक दर्शन में मुजा मुताजिल को तर्कवाद आधारित बुद्धिमा बुद्धिवादी दर्शन शास्त्र के रूप में जाना जाता है। इसमें कठोर एक एकेश्वरवाद को स्वीकार किया गया है। इस विचारधारा के अनुसार ईश्वर न्यायप्रिय है और उसका मनुष्य के बुरे कार्यों में कोई लेना देना नहीं होता है। इंसान अच्छी अपनी इच्छा के लिए स्वतंत्र है, इसलिए वह अपने कार्यों के लिए स्वयं जिम्मेदार है। एक बात तो आप लोगों को समझनी होगी दोस्तों कि किताबों में क्या क्या लिखा गया है, कितनी अच्छी अच्छी बातें लिखी गई हैं। अगर हम लोग उस पर चलें या उन पर अमल करें, उन्हें अपनाएं, तो हम इंसान क्या, मुझे लगता है कि भगवान बन जाओगे, क्योंकि इंसान की भी तो पूजा होती है कई जगह, देखा होगा आपने।
लेकिन हम क्या, किताबें अलग हैं और हम अलग हैं। मुझे लगता है अस्सी से पचासी और मुझे तो लगता है नब्बे से पंचानवे परसेंट लोग बस कोई भी किताब पढ़ते हैं तो अपने मतलब के लिए, मतलब के लिए समझ रहे हो, मतलब का ये मतलब है कि उन्हें नौकरी पढ़नी है, उसके बाद उन्हें उस पर जो शब्द मिले हैं ना तो उन पर कोई विचार करना है ना ही उन्हें अपनाना है, सिर्फ अपना मतलब निकाल के एक कोने में डाल देना है। अभी हम लोग N C E R T देख रहे हैं, आप लोगों ने देखा होगा, अगर आप लोग देख रहे होंगे तो उन N C E R T में इतने अच्छे अच्छे शब्द लिखे गए हैं, इतनी अच्छी कहानी दी गई है। चलिए जो भी अच्छा है। चलिए आठवां क्वेश्चन देखते हैं। संत ज्ञानेश्वर के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है। वे वीर शैव परंपरा के अनुयायी थे, गलत है। उन्होंने भगवद गीता पर एक टीका लिखी थी, ये आपका सही है। क्या है? ये सही है। ज्ञानेश्वर बारह सौ पचहत्तर से बारह सौ छियानवे तेरहवीं शताब्दी के मराठा संत एवं दार्शनिक क्षेत्र दार्शनिक थे। यह विठोबा विट्ठल के उपासक थे, जिन्हें विष्णु का अवतार माना गया है। वह नाथ योगी परंपरा के अनुयायी थे। किससे? नाथ योगी परंपरा के अनुयायी थे। ठीक है, इसमें क्या पूछा है? उपयुक्त कथनों में से कौन सा कथन सही है? तो केवल आपका दूसरा कथन सही है। ठीक है, इस पॉइंट को हर बार पढ़ लिया करिए, जैसे भी आपको सूटेबल लगे। ठीक, तो इसमें आपका केवल दूसरा कथन सही होगा। चलिए अब चलते हैं हम लोग नौ क्वेश्चन, निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है। सोहरावर्दी सिलसिले के संत कठोर तपस्या का पालन करते थे, ये गलत है। निजामुद्दीन औलिया का संबंध बासारा सूफी मत से था, वे यौगिक अभ्यास पर बहुत जोर देते थे, ये आपका सही है। क्या है? ये आपका सही है। सूफी सिलसिलों को प्राय दो प्रकारों में विभाजित किया गया। बासारा, इसे मानने वाले इस्लामी कानून शरिया और उसके निर्देशों जैसे नमाज और रोजा का पालन करते थे। चिश्ती, सोहरावर्दी, फिरदौसी, कादरी और नक्शबंदी सिलसिले इसके प्रमुख आपके उदाहरण हैं। बेसारा, ये शरिया के नियमों से बंधे नहीं हुए थे। कलंदरों का संबंध इसी मत से था। सोहरावादी सिलसिला, इसकी स्थापना शेख शहाबुद्दीन शिहाबुद्दीन सोहरावर्दी ने की थी। भारत में यह शेख बहाउद्दीन जकारिया द्वारा स्थापित किया गया। उन्होंने शाही संरक्षण स्वीकार किया, बहुत सारी संपत्ति अर्जित की, इसलिए उन्होंने तप पर जीवन त्याग किया। ठीक है, इसमें सही कथन बताना है, तो केवल दूसरा कथन सही था। क्वेश्चन है हमारा दस, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। अमीर खुसरो हिंदुस्तानी संगीत की ख्याल और तराना शैली के प्रवर्तक थे, सही है। सितार का आविष्कार मलिक मोहम्मद जायसी ने किया, ये आपका गलत हुआ। जो आपके अमीर खुसरो थे ये मध्यकालीन भारत के महान कवियों में से एक थे। उन्होंने अपने समय की दरबारी भाषा फारसी और जनता की भाषा हिंदी भी दोनों में लिखा है। वह हिंदी भी बाद में हिंदी और उर्दू नामक दो सुंदर भाषाओं में विकसित हुई है। और सितार का आविष्कार जो था इसका श्रेय अमीर खुसरो को दिया जाता है, ना कि मलिक मोहम्मद जायसी को। सितार का आविष्कार किसे दिया जाता है? अमीर खुसरो को। तो इसमें पूछा था सही क्वेश्चन, सही कथन पूछ रहा है तो क्या केवल एक सही। क्वेश्चन चलते हैं ग्यारह, क्वेश्चन नंबर ग्यारह, अकबर की भू राजस्व प्रणाली के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर हमें विचार करना है। दहशाला प्रणाली में कर की राशि का निर्धारण स्थानीय उत्पादकता और कीमतों के आधार पर किया जाता था, ये आपका सही है। बटाई प्रणाली के तहत किसानों को केवल नकदी में करों का भुगतान करना पड़ता था, बिल्कुल गलत है। नसक प्रणाली के तहत कर का किसी निश्चित दर के आधार पर कड़ाई से निर्धारण किया जाता था, ये भी आपका गलत है। केवल एक कथन इसमें सही है। क्या है? केवल एक कथन सही है। किसानों को नगद या उपज के रूप में भुगतान का विकल्प दिया जाता था, हालांकि राज्य नकदी को प्राथमिकता देता था। कपास, नील, तिलहन, गन्ने आदि नकदी फसलों के मामले में राज्य कर की वसूली नगद रूप में करती थी। नसक प्रणाली, कनकूत प्रणाली, इस प्रणाली के तहत किसान और सरकारी अधिकारी आपसी समझौते से उपज का एक सामान्य अनुमान लगाते थे। हिंदी भाषा में कन अनाज को दर्शाता है और कुट एक अनुमान को संदर्भित करता है। यह प्रणाली किसानों द्वारा पिछले वर्षों में किए गए भुगतान के आधार पर अनुमान आधारित होती थी। ठीक है, इसमें सही कथन बताना था हमें, केवल एक कथन सही था इसमें। चलिए बात करते हैं बारह क्वेश्चन, निम्नलिखित युग्मों पर विचार करना है। ये आपके अधिकारी हो गए और इनके कार्य हो गए।
सही सम्मिलित चुनना है। बरीद संदेश लेखक गलत है। वाकिया नवीस गुप्तचर अधिकारी गलत है। मीर समन शाही सामान का प्रभारी, ये आपका सही है। केवल तीसरा इसमें सही है। मुगल प्रशासन के अंतर्गत विभिन्न अधिकारी आते थे। कानूनगो ये वंशानुगत जमींदार के साथ साथ स्थानीय अधिकारी भी होते थे। फौजदार कानून व्यवस्था का प्रभारी होता था। अमल गुजार भू राजस्व का आकलन और संग्रह करने वाला अधिकारी होता था। वजीर वजीर राजस्व विभाग का प्रमुख था। मीर बख्शी सैन्य विभाग का प्रमुख अधिकारी था ये, ठीक है। बरीद ये आपका गुप्तचर विभाग का अधिकारी था। और बाकी वाकिया नवीस ये आपका संदेश वाहक था, ठीक, संदेश लेखक। तो इसमें सही सम्मिलित पूछ रहा है तो केवल तीन सही सम्मिलित था, ठीक है। क्वेश्चन है हमारा तेरह, समाचारों में देखी गई equip E Q U I P परियोजना किससे संबंधित है? राष्ट्रीय शिक्षा नीति के क्रियान्वयन से। गुणवत्तापूर्ण शिक्षा के उन्नयन और समावेशी कार्यक्रम education quality upgradation and inclusion programme यानी कि E Q U I P का संक्षिप्त रूप है। यह प्रोजेक्ट सरकार के साथ नीति आयोग के सी ई ओ और वैज्ञानिक सलाहकार और पूर्व राजस्व सचिव सहित कुछ कॉरपोरेट प्रमुखों जैसे विशेषज्ञ के नेतृत्व वाले दस समूहों द्वारा तैयार किया गया है। ठीक है। क्वेश्चन चौदह, समाचारों में रहा कार्बन क्वांटम डॉट्स संबंधित है आपका। यह है आपका मानव शरीर में कैंसर कोशिकाओं का पता लगाने के लिए नैदानिक उपकरण से। सी ऑप्शन सही है। असम स्थित वैज्ञानिक तथा औद्योगिक अनुसंधान परिषद उत्तर पूर्व विज्ञान तथा प्रौद्योगिकी संस्थान के वैज्ञानिकों की टीम ने एक रासायनिक प्रक्रिया विकसित की है जिसके द्वारा खराब कोयले को बायोमेडिकल डॉट के रूप में बदला जा सकता है। इसके माध्यम से कैंसर कोशिकाओं का पता लगाने में भी सहायता मिल सकती है हमें। क्वेश्चन है पंद्रह, अवेयर नामक ऑनलाइन टूल किससे संबंधित है आपका?
आतंकवाद रोधी गतिविधियों से निपटने में सामुदायिक भागीदारी सुनिश्चित करना, बिल्कुल नहीं। गैर संचारी रोगों के बारे में जागरूकता बढ़ाना, बिल्कुल नहीं। सरकारी कार्यों में भ्रष्टाचार की जांच हेतु भ्रष्टाचार प्रारंभ भ्रष्टाचार विरोधी अभियान से, ये भी गलत है। बढ़ती प्रतिजैविक प्रतिरोधकता को नियंत्रित करने हेतु विश्व स्वास्थ्य संगठन द्वारा विकसित एक उपकरण से है, तो इसमें आपका डी होगा। क्वेश्चन नंबर पंद्रह में आपका डी होगा। क्या होगा? डी होगा। चलते हैं अब हम लोग सोलह क्वेश्चन। ई बिल ई वे बिल प्रणाली के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है। यह माल के केवल अंतर्राज्यीय परिचालन पर लागू होती है, गलत है। पाँच लाख रुपए के न्यूनतम मौद्रिक मूल्य वाले माल के लिए ई बिल एबे ई वे बिल अनिवार्य है, गलत है। ट्रांसपोर्टर और व्यक्ति दोनों जी एस टी पोर्टल से ई वे बिल जनरेट कर सकता है, ये आपका सही होगा। क्या होगा? सही होगा। जैसा कि आपको पता होगा कि एक अप्रैल दो हज़ार अठारह से वस्तुओं की अंतर अंतर्राज्यीय आवाजाही के लिए ई वे बिल सिस्टम को राष्ट्रव्यापी स्तर पर शुरू किया गया है, जबकि राज्यों के भीतर सामान की आवाजाही के लिए ई वे बिल सिस्टम की शुरुआत के लिए राज्यों का दो जून दो हज़ार अठारह तक किसी भी तारीख को चुनने का विकल्प दिया गया था। ठीक है, और याद रखिए पचास हजार रुपये से अधिक मूल्य के माल की आवाजाही पर ई वे बिल जनरेट करना अनिवार्य है। कितना? पचास हजार। ठीक है, तो इसमें सही कथन बताना था मैं, तो केवल तीन कथन सही था। चलते हैं क्वेश्चन नंबर सत्रह की ओर। निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है। निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है। दिल्ली सल्तनत के राजस्व प्रशासन में राजस्व वसूली के प्रभारी को आमिल कहा जाता था, सही। दिल्ली के सुल्तानों की इक्ता प्रणाली एक प्राचीन देसी संस्था थी, गलत है। मीर बख्शी का पद दिल्ली के खिलजी सुल्तानों के शासनकाल में अस्तित्व में आया, ये आपका गलत है। क्या है? गलत है। आखिर सही क्या होगा? तो इसमें जो आपकी इक्ता प्रणाली है, इक्ता प्रणाली के तहत साम्राज्य की भूमि को इक्ता नामक विभिन्न भागों में विभाजित कर अधिकारियों, जिन्हें इक्तदार के रूप में जाना जाता था, को सौंप दी जाती थी। ठीक है, भारत में इक्ता को इल्तुतमिश द्वारा एक संस्थागत दर्जा प्रदान किया गया।
इक्ता प्रणाली विशेष रूप से फारस के बुईद राजवंश द्वारा पश्चिम एशिया में विकसित की गई थी, जिसने इस प्रणाली को औपचारिक रूप दिया था। और मीर बख्शी मुगलकालीन भारत के दौरान सैन्य विभाग के प्रमुख हुआ करते थे। ठीक है, मीर बख्शी था जो ये मुगलकालीन भारत के भारत के दौरान सैन्य विभाग के प्रमुख हुआ करते थे। तो इसमें आपका केवल एक कथन सही था, क्योंकि सही कथन पूछ रहा है। क्वेश्चन चलते हैं अठारह। निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है आपको। बाबर के बारे में, बाबर के भारत में आने के फलस्वरूप भारतीय उपमहाद्वीप में बारूद के उपयोग की शुरुआत हुई, गलत है। इस क्षेत्र की स्थापत्य कला में मेहराब और गुम्बद बनने की शुरुआत हुई, गलत है। इस क्षेत्र में तैमूरी राजवंश स्थापित हुआ, ये आपका सही है। तेरहवीं शताब्दी में भारत में मंगोल आक्रमण के दौरान चीन से भारत में बारूद की तकनीक का आगमन हुआ था। सत्रहवीं शताब्दी की रचना तारीख ए फरिश्ता में मंगोल शासक हुलेगु खान के बारह सौ अंठावन ईस्वी में दिल्ली आगमन पर चमकदार आतिशबाजी करने का वर्णन मिलता है हमें। दिल्ली में स्थित कुतुब परिसर से यह स्पष्ट होता है कि मामलुक सुल्तानों ने भारतीय उपमहाद्वीप में मेहराबों और गुम्बदों की शुरुआत की थी। ठीक है, और आपका मुगल जो साम्राज्य है इसकी स्थापना बाबर ने पंद्रह सौ छब्बीस से तीस के बीच रहा ने की थी, जो तुर्क मंगोल विजेता तैमूर तैमूर वंश का संस्थापक वंशज था। इस प्रकार बाबर ने भारत में तैमूर वंश की स्थापना की है केवल। ठीक है, इसमें आपका सही कथन पूछ रहा है, केवल तीसरा कथन सही था। क्या है? केवल तीन। अब बात करते हैं हम लोग उन्नीस क्वेश्चन। विजयनगर के शासक कृष्णदेव राय की कराधान व्यवस्था से संबंधित निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है। भूमि की गुणवत्ता के आधार पर भू राजस्व की दर नियत होती थी, बिल्कुल सही है। कारखानों के निजी स्वामी एवं औद्योगिक कर देते थे, ये भी आपका सही है। क्या है? ये भी आपका सही है। याद रखिए दो सौ वर्षों से अधिक समय तक विजयनगर साम्राज्य का विंध्य के दक्षिण में प्रभुत्व रहा है। इसकी स्थापना तेरह सौ छत्तीस में वारंगल के काकतीय के सामंत हरिहर राय और बुक्का राय ने की थी। इसमें सही कथन पूछ रहा है तो आपके दोनों कथन सही है, एक और दो। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर बीस।
क्या है क्वेश्चन हमारा बीस, अहमद शाह अब्दाली के भारत आक्रमण करने और पानीपत की तीसरी लड़ाई लड़ने का तात्कालिक कारण क्या था? वह मराठा द्वारा लाहौर से अपने वायसराय तैमूर शाह के निष्कासन का बदला लेना चाहता था। सही है। वर्ष सत्रह सौ अंठावन में रघुनाथ राव के अधीन मराठा बलों में ने पंजाब में प्रवेश किया और अहमद शाह अब्दाली के पुत्र तैमूर को वहां से बाहर निकाल दिया। अब्दाली ने अपने पुत्र को पंजाब का राज्यपाल नियुक्त किया था, जिसे अपदस्थ कर मराठों ने आदीन बेग खान को अपना राज्यपाल नियुक्त कर दिया। मराठों की पंजाब विजय अब्दाली के लिए सीधी चुनौती थी और अब्दाली ने इस चुनौती को स्वीकार किया। परिणाम स्वरूप मराठा और अहमद शाह अब्दाली के बीच आपका सत्रह सौ इकसठ का पानीपत की तीसरी लड़ाई लड़ी गई। इस युद्ध में अफगानों की जीत हुई और मराठों मराठे थे जो उनकी हार हुई। मराठे की अपने शासन के अधीन भारत को एकजुट करने की महत्वाकांक्षा को भी धक्का लगा था। ठीक, पानीपत की तीसरी लड़ाई आपकी सत्रह सौ इकसठ में हुई, पन, दूसरी हुई थी पंद्रह सौ छप्पन में, पहली हुई थी पंद्रह सौ इक्कीस पंद्रह सौ छब्बीस में। ठीक ठीक है, तो ये थे आपके कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चंस और उनके आंसर। इसी तरह के क्वेश्चंस हम लोग और देखते रहेंगे आगे। ठीक है।